आज की पहली बात, पहली याद जुड़ी हुई है दिव्या दत्ता के साथ, जब शाहरुख खान से मिलने कनॉट प्लेस पहुंच गई थी दिव्या दत्ता। दोस्तों, बड़ा पर्दा हो या टीवी की दुनिया हो, सभी जगह दिव्या दत्ता ने शानदार अदाकारी दिखाई है। दिव्या ने साल उन्नीस सौ चौरानवे में आई फिल्म इश्क में जीना मरना से बॉलीवुड में डेब्यू किया था। हिंदी, PUNJABI के अलावा मलयालम फिल्मों में अभिनय करने वाली दिव्या को कई अवार्ड्स के साथ सम्मानित किया जा चुका है अब तक। दिव्या ने मंटो, अपने you and मी, भाग मिल्खा भाग जैसी तमाम बेहतरीन फिल्मों में बेहतरीन अदाकारी करके दर्शकों के दिलों में खास जगह बनाई है। तमाम एक्ट्रेसेस की तरह दिव्या भी शाहरुख खान के साथ काम करना चाहती थीं। एक्ट्रेस ने एक इवेंट में खुलासा किया था, वह दिल से फिल्म का हिस्सा मनीषा कोइराला की वजह से नहीं बन पाई थी। दिव्या दत्ता ने बताया था कि पहली बार शाहरुख खान को एक प्रोड्यूसर के ऑफिस में देखा था उन्होंने, तब से उनके साथ काम करने का वो मौका तलाश रही थी। एक बार पता चला कि शाहरुख खान दिल्ली के कनॉट प्लेस में दिल से की शूटिंग कर रहे हैं। मैं पहुंच गई वहां। शाहरुख खान एक जीप में बैठे थे और लोग उनकी एक झलक पाने के लिए बेकरार थे। मैं उनसे मिलने पहुंची तो उन्होंने फिल्मी स्टाइल में हाथ आगे बढ़ाकर मुझे बुलाया। दिव्या ने आगे बताया कि शाहरुख ने मुझसे चाय के लिए पूछा और मेरी आने की वजह पूछी। मैंने कहा कि मैं दिल से का हिस्सा बनना चाहती हूँ। उन्होंने वादा कर दिया कि इस बात को आगे बढ़ाएंगे वो। शाहरुख की सिफारिश के बाद फिल्म डायरेक्टर मणिरत्नम का फ़ोन आया। उन्होंने कहा कि फिल्म में नहीं ले पाएंगे वो मुझे, क्योंकि मेरी शक्ल मनीषा कोइराला से काफ़ी मिलती जुलती है। बता दें कि दिल से फिल्म में मनीषा कोइराला ने लीड रोल प्ले किया था। जिस रोल को दिव्या दत्ता करना चाहती थी उस रोल को नई नवेली एक्ट्रेस प्रीति जिंटा ने किया था। उसी को कास्ट किया गया था मणिरत्नम के द्वारा उस फिल्म में। ये पूरा किस्सा दिव्या दत्ता द्वारा एक इंटरव्यू के दौरान सुनाया गया था। और ये बात देखिए आप कि शाहरुख खान ने वादा किया और उस वादे को सिर्फ किया ही नहीं बल्कि उस वादे को निभाया भी। प्रॉमिस किया और डायरेक्टर मणिरत्नम से बात की और डायरेक्टर साहब का फ़ोन सीधा दिव्या दत्ता को गया कि मैं आपको कास्ट नहीं कर सकता इस फिल्म में क्योंकि मुझे एक नई एक्ट्रेस चाहिए इस फिल्म के लिए। लेकिन शाहरुख खान ने अपना काम जो किया था उसके लिए दिव्या ने उनका शुक्रिया अदा भी किया। खैर, दिव्या का शाहरुख संग काम करने का सपना साल 2004 में फिल्म वीर ज़ारा के दौरान पूरा हो गया। इस फिल्म में दिव्या ने शाहरुख खान की दोस्त की भूमिका निभाई थी।
और आपको बता दूं कि ये फिल्म भी सुपर डुपर हिट साबित हुई थी। दिव्या दत्ता ने बहुत सी फिल्में, चाहे छोटे किरदार किए हों, चाहे बड़े किरदार किए हों, चाहे कैरेक्टर आर्टिस्ट के तौर पर वो रही हों, या फिर उन्होंने किसी फिल्म में बहन का रोल अदा किया हो, दोस्त का रोल अदा किया हो, चाहे भूमिका छोटी रही हो, पर उन्होंने अपनी अदाकारी के दम पर उस छोटी सी भूमिका को भी यादगार बना दिया। अगर आपने भाग मिल्खा भाग फिल्म देखी है तो उसमें आप दिव्या दत्ता की एक्टिंग को इग्नोर नहीं कर सकते हैं। कमाल की अदायगी थी उनकी, बहन का किरदार निभाया था उन्होंने इस फिल्म में, भाग मिल्खा भाग फिल्म में मिल्खा सिंह की बहन के रोल में हमें वो नज़र आई थी और ज़बरदस्त एक्टिंग की थी उन्होंने। और उनकी एक्टिंग देखकर कई लोगों की आंखें आज भी झलक उठती हैं, लोग जब भी वो फिल्म देखते हैं।